पेश है राधस्तान की नो बड़ी खबरें आज दो नकली ड्रग निरिक्षकों को गिरफतार किया पुलिस के अनुसार महेश और मोहन नामक व्यक्ती प्राग पुरा थानाश्यत्र के पावटा एरिया में नकली ड्रग इंस्पेक्टर बनकर घूम रहे थे उन्होंने गाडी पर भारस सरकार लिखवा रखा था ड्रग इंस्पेक्टर सिंदु शर्मा को इस बारे में जानकारी मिली तो उन्होंने पुलिस को सूचना दी नागोर में आज पुलिस ने बड़ी मात्रा में अवैद गुठका और तंबा को बरामत की मोके पर 40 कार्टुन जब्त किये गए इस मामले में तीन लोगों को गिरफतार क दिये बिकानेर के नया शहर थाना शेत्र में आज करंट लगने से एक युवक की मोत हो गई उसे बिजली सबंदी कारे करते हुए करंट लगा पुलिस ने शव अस्पताल में भिजवा दिया है राजसान सरकार ने राज़ के अलग-अलग इलाकों में फसे मजदूरों को उनके घर बेजना शुरू कर दिया बुद्वार से गुरुवार सुबह तक करीब 40,000 मजदूर और कामगर अपने घरों के लिए रगाना हो गए और इनके लिए बसों की विवस्ता की गई 26,000 को मद्यप्रदेश की बोर्डर पर और 2,000 को हर्याना बोर्डर पर पहुंचा दिया गया है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मशूर फिलम अभिनेता रिशी कपूर के निधन पर शोक व्यक्त किया गहलोत ने कहा कि कपूर एक बहतरिन अभिनेता थे उन्होंने अपनी अदाकारी के माध्यम से विशिष्ट पहचांस सापित की भारतिय सिनेमा में उनके महतपुन योगदान को हमेशा याद रखा जाएगा जन संपरक एवं चिकिस्सा मंत्रे डुक्टर रगू शर्मा ने भी रिशी कपूर के निधन पर गहरा शोक व्यक्त करते हुए गहरी समवेदना जताई है मोसम विभाग में राजसान के विभिन जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है मोसम विभाग में औरेंच अलर्ट की तहट तीन और चार मई को श्रिगंगानेगर चूरू हनुमानगर नागोर बिकानेर जोत्पूर जैसलमेर सहित 21 जिलों में आंधी और ओला विष्टी की चेतावनी जारी की है और इन चेतावनी यहां बारी बरसात और ओला विष्टी हो सकती है और वहीं 30 अप्रेल तता 1 और 2 मई को कई जिरों में बरसात और आंधी की चेतावनी जारी की गई है मोसम विभाग के अनुसार 30 अप्रेल को श्रीगंगानगर चूरू हनुमानगर नागोर बिकानेर जोत्पूर जैसलमीर जुनजनू सीकर दोसा भरतपूर जैपूर करोली धोलपूर सवाई माधपूर टोंक अलवर मूंदी कोटा अजमीर भीलवाडा रासमन उदैपूर च करताप नगर की अंतरगत बंबाला कच्छी बस्ती में जरूत मंदों को भूजन के पैकेट और मास्क बांटे गए उन्होंने खुद के श्रम और आर्थिक सामर्थे से लोगडाउन के दूसरे चरण में सोलमे दिन 500 से जादा भूजन के पैकेट और 200 मास्क का वित्रण किय सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SPT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर